आज है 25 जून और 25 जून 1975 को भारत में Emergency लग गई थी। उस समय की तत्कालीन प्रधानमंत्री Indira Gandhi ने Emergency लगवाया था और भारत के लोग काफ़ी ज़्यादा असहज महसूस करने लगे थे। यह हिंसा भी चारों ओर फैलने लगा था और उसी पर आधारित फिल्म बन चुकी है Emergency, जिसका रिलीज डेट आज ही के दिन जो है वो अनाउंसमेंट किया गया है रिलीज डेट का Kangna Ranaut के द्वारा। Kangna Ranaut ने इस मूवी में Indira Gandhi का किरदार निभाया है। क्या खतरनाक लग रही है, अब खतरनाक बोले तो एकदम डी टू Indira Gandhi. हाँ भाई, एक्ट्रेस तो कमाल की है Kangna Ranaut, कमाल की एक्टिंग करती है। और Kangna Ranaut नहीं, इसमें और ऐसे ऐसे मंजे हुए कलाकार ने काम किया है, आपको लगेगा एक ही कलाकार जो है फिल्म को हिट कराने के लिए काफ़ी। Anupam Kher भाई, Anupam Kher, Anupam Kher जैसे मंजे हुए कलाकार ने काम किया है, सतीश कौशिक जैसे मंजे हुए कलाकार ने काम किया है, महिमा चौधरी जैसी एक्ट्रेस ने इस फिल्म में काम किया है। इस फिल्म के प्रोड्यूसर खुद Kangna Ranaut हैं और इस फिल्म के स्टोरी को भी Kangna Ranaut ने ही जो है वो लिखा है। बहुत कमाल की, बहुत ज़बरदस्त की मूवी ये होने वाली है, क्योंकि रियल घटना पर आधारित फिल्म है ये। इस फिल्म को अब 6 सितंबर को रिलीज किया जाएगा आपके नज़दीकी सिनेमाघरों में। पहले इसके रिलीज डेट को रखा गया था 14 जून, जिसे पोस्टपोन्ड कर दिया गया था किसी वजह से। आप इस फिल्म के ट्रेलर को देखे हैं। इस फिल्म के ट्रेलर को लगभग 5 महीना पहले रिलीज किया गया था और अब 6 सितंबर को, अब मतलब सितंबर में भी टाइम है, लेकिन आज जो है न्यू रिलीज डेट आ गया है। सो आपको इसका ट्रेलर कितना पसंद आया कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। क्या आप इस फिल्म को देखने के लिए एक्साइटेड हैं? Emergency, इस फिल्म का टाइटल है Emergency. सो फिलहाल यही है अपडेट। मैं Mahesh Pandey और आप लोग देख रहे थे हमारा YouTube channel Mahesh Pandey. Thank you, धन्यवाद, बाय बाय।